हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ 5 फ्री टूल्स शेर करने वाला हूँ जो AI यानि Artificial Intelligence पर बेस्ट है ये कुछ amazing टूल्स हैं जो आपका time safe करेंगे, बहुत interesting है और आपकी life को आसान बना देंगे Students, job seekers, working professionals सबके लिए इस वीडियो में कुछ ना कुछ काम का टूल है आपको आपके personal interest से related helpful tools भी इस वीडियो में मिल जाएंगे इन interesting tools को मैं detail में discuss करूँगा, सारी जरूरी बातें आपसे share करूँगा और इन्हें कहां-कहां आप use कर सकते हो ये भी आपको explain करूँगा इसलिए परे रहिएगा मेरे साथ N टक, so without any further delay, let's get started with our video हमारा पहला tool है writer.me, ये एक ऐसा tool है जो बहुत सारी अलग अलग जगाहों पर आपको use में आ सकता है आपकी किसी भी तरह की writing requirements आप यहां से fulfill कर सकते हो blogs, articles, emails, job letter, titles, बहुत कुछ ये artificial intelligence का use करके 10 times fast और better written pieces आपको लिख कर दे देता है social media के लिए आप facebook ads, instagram posts, captions, youtube descriptions, taglines, headlines बगेरा भी यहां से लिख सकते हो इसे copywriters, marketers और entrepreneurs भी use करते हैं आप देख सकते हो 20,00,000 से ज्यादा लोग इसे use कर चुके हैं ये आपका time और पैसा दोनों बचाता है जो usually high quality content create करने में लग चाता है आप screen पर देख सकते हो इन बड़ी बड़ी companies के content writers भी use करते हैं इसको चलो check out करते हैं ये कैसे काम करता है login के बाद इस तरह से आप तुरंट start कर सकते हो कई सारी countries की languages के options हैं हाँ इसमें हिंदी का option भी available है यहां मैंने जैसे English choose किया फिर आपको tone choose करनी है basically आप अपने content को किस तरह present करना चाहते हो अभी माल लो मुझे अपने इंस्टा पेज पर इंडिया की recent win से related कुछ डालना है तो मैं appreciative tone use कर लूँगा then आपको choose करना है use case मतलब कि आप किस type का content piece create करना चाहते हो ये list आप देख सकते हो ये सभी content की options available है for example मुझे post और caption ideas चाहिए उसके बाद आपको कुछ inputs जालने होते है जैसे यहां मुझे post का topic mention करना है तो यहां मैंने डाल दिया कि मेरी post का topic क्या है उसके बाद आप choose करोगे कि आपको कितने variants या options चाहिए उस caption के लिए मैंने 3 choose किया है और आप creativity level अपनी requirements के हिसाब से choose करोगे और बस नीचे ये write for me option पर click करेंगे within 10 seconds मुझे ये 3 caption ideas मिल गए है तो इस तरह आप ये tool काफी तरह से use कर पाओगे similarly अगर आपको email लिखना है तो आप अपनी need के हिसाब से option choose करके आपके important points जाल दोगे और आपको एक बढ़िया email लिख कर मिल जाएगा writer.me पर 5000 words की आपको monthly limit free मिलती है दो email IDs है आपके पास तो आप 10,000 words का free content monthly लिख सकते हो और हाँ ये high quality content एकदम original मिलता है तो कोई plagiarism की problem नहीं आती ये students and professionals के लिए amazing tool है आज के सभी tools की link आपको description box में मिल जाएगी अब बढ़ते हैं next tool की और जो है lowo ये एक free AI based tool है जिसपर आप बहुत सारे purposes के लिए voiceovers create कर सकते हो आप अपने videos, reels, animations, e-learning courses, audiobooks, ads, games हर चीज के लिए voiceovers create कर देता है text to speech platform है ये और एकदम natural human-like voiceovers इस पर से आप बना सकते हो 33 से ज्यादा languages में 180 से ज्यादा voices इस पर होती है और इस पर आप voice को quickly customize भी कर सकते हो इसमें आप languages, female and male voice, voice skins वगेरा चूज कर सकते हो फिर आप अपना text copy paste करोगे और फिर voiceover create हो जाएगा अगर आप YouTube या Instagram के लिए content create करना चाहते हो तो ये platform काफी useful होगा आप explainer videos बना सकते हो, documentary वगेरा भी बना सकते हो आप अपने shoot किये किसी reel के लिए बढ़िया सा text लिखकर और उसका voiceover create कर सकते हो इसमें काफी एक human-like voiceover होगा, robotic नहीं होता है multiple जगाहों पर इस tool का आप use कर सकते हो आप जाकर register कर सकते हो और कुछ free voiceover downloads आपको मिल जाएंगे depart.io हमारा next AI-based free tool है depart.io इस tool की help से आप अपने कोई भी images को artwork में convert कर सकते हो अगर आप एक unique और artistic image चाहते हो तो ये tool आपके लिए useful है आप इन images को personal use के लिए create कर सकते हो जैसे posters, photo frames, wallpapers, etc. आप चाहो तो इस art को t-shirts, mugs बगेरा की printing के लिए भी use कर सकते हो या फिर आप अपने social media handle को attractive बना सकते हो YouTube के लिए thumbnails में या अपने videos में add कर सकते हो basically आप अपना खुद का artwork भी बना सकते हो अगर आप इस tool को अच्छे से explore और practice करोगे तो आप बहुत unique artwork create कर सकते हो आपको बस इसे अच्छे से explore करना होगा और थोड़ी practice करनी होगी इसे use करने के लिए आपको इनकी website पर जाना है और अपनी image upload करनी है फिर आपके पास इस तरह से कुछ styles की options मिलेंगे आप decide कर सकते हो कि कौन सी style apply करना चाहते हो बहुत सारी styles available है इनके पास पर आप चाहो तो खुद की पसंद की कोई style image भी डाल सकते हो थोड़ा वक्त लगेगा पर अच्छे results मिलेंगे इनके free and paid दोनो versions available है difference यह है कि free version में थोड़ी low resolution images मिलती है यूज करने पर अगर आपको लगता है कि आपको और better resolutions चाहिए तो आप paid version खरीद सकते हो deep story हमारा fourth tool है deep story इसे आप अपने projects, assignments, personal hobby के लिए या फिर अपने social media page के लिए यूज कर सकते हो अगर आप script writing करना चाहते हो तो भी ये एक amazing tool है साथ ही आप short form content भी इसकी help से बना सकते हो basically ये एक artificial intelligence वाला story writer है जो आपकी needs के हिसाब से amazing stories create करके देता है आप यहाँ से बढ़िया fictional content लिख सकते हो अगर आपको कोई story लिखनी है तो आप यहाँ से शुरू करने के लिए idea भी ले सकते हो जैसे यहाँ action वाले section में मैंने type किया L.I.S.S. thinking और बाकी कुछ details नहीं फिल की सीधा generate पर click किया तो देखो यहाँ मुझे एक sentence मिल गया इसके बाद मैं चाहूं तो पूरी खुद की story लिख सकता हूं starting point मुझे मिल गया है या फिर मैं आगे कुछ add कर सकता हूं और फिर से generate क्लिक कर सकता हूं जैसे मैंने type किया Those were some beautiful memories और मैंने फिर से generate पर click किया अब आगे एक और sentence आ गया इस तरीके से आप काफी अच्छी और interesting stories या content pieces create कर सकते हो creativity के लिए आपको बहुत सारे ideas and guidance मिल जाएंगे यहां से दोस्तों अगर आपको fictional content में interest है और आप अच्छा content create करने के लिए inspiration लेना चाहते हो तो कुछ classic fiction books आपको पढ़नी चाहिए जैसे एक globally famous book है The monk who sold his Ferrari ये fiction कि थ्रू आपको बहुत useful life learnings provide करती है इसके बारे में आप internet पर जान सकते हो I know books पर ना थोड़ा boring task लग सकता है और इसलिए इसकी audiobook आप KUKU FM पर सुन सकते हो Rich Dad, Poor Dad, Psychology of Money और ऐसी धेर सारी world famous books की audiobooks यहां available है KUKU FM एक बहुत बढ़िया audiobook learning platform है ये लोग 10,000 प्लस non-fiction content की एक बड़ी सी library ही बना दिया है यहां से आप daily बहुत सारे audiobooks, book summary, biographies, skills के बारे में सीख कर अपने knowledge को काफी बढ़ा सकते हो वैसे तो KUKU FM की normal कीमत सालाना 399 रुपए है बट एक शांदार offer चल रहा है अगर आप SS50 coupon code use करते हैं तो आप लोगों में से first 200 लोगों को मिलेगा 50% discount और आपको मिलेगा पूरे साल भर का access just 99 में आपका लिंक वीडियो के description में है, check out जरूर करें authors.ai आप में से जो लोग अपने खुद की novel लिख रहे हो या publish करना चाहते हो कभी लेकिन आप lost हो या guidance नहीं मिल पा रही आपके लिए एक fantastic tool है यहाँ से आप अपनी novels का expert analysis करवा सकते हो इस पे free और paid दोनों versions है पर आप free version से भी help ले सकते हो बाद में आपकी needs or choice की उपर है आपको paid version लेना है या नहीं आप free version पर जाकर अपनी book की word file directly इस platform पर upload कर सकते हो और submit पर click करके अपनी manuscript submit कर सकते हो 15 मिनिट के अंदर आपके पास आपके email पर एक analysis report आजाएगी आप देख पाऊगे कि कहां आप improve कर सकते हो या आपकी book overall कैसी है अगर आप कभी future में book लिखने का plan कर रहे हो तो भी ये tool आपके काम आ सकता है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपसे 5 काफी unique और useful AI tools शेयर किये इस वीडियो को अपने friends के साथ शेयर करो और साथ में इन्हें एक बार explore ज़रूर करना ये आपके काफी tasks आसान कर सकते हैं और हाँ दोस्तों कुकू FM platform एक बार जरूर चेक आउट करो वहाँ आप सब के लिए useful audiobooks अवेलेबल है मुझे comments में बताओ कि आपको सबसे interesting tool कौन सा लगा और ऐसे latest resources, courses and webinars के लिए skills या telegram channel पर हमारे साथ आप जोड़ सकते हो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye and thanks for watching